महिंदर सिंग दोनी ने बिना सरहद्दे के फैंस का दिल चीता है दरसल उनके फैंस भारत ही नहीं बलगी फूरी दुनिया में फैले हुए हैं दोनी से जुड़े किस्से किरकेटर, युबा किलाडी और फैंस अक्सर सुनाते रहते हैं दोनी से जुड़ा एक बहुत खास किस्सा है जिसे कुछ साल पहले एक पाकिस्तानी मौडल और अभी नित्री ने साजा किया था पाकिस्तानी मौडल माथिरा महमत ने दोनी से जुड़ा एक दिल चुड़ेने वाला किस्सा सुनाय था जिसे सुन्डे के बाद फैंस के दिल में दोनी के लिए सम्मान और विजादा बढ़ गया था आपको बता दें कि मतिरा ने महिंदर सिंग दोनी से अपने मिलने की दिल छोने वाली रोजचक कहानी साजा की थी मतिरा ने बताया कि एक बार वो उसी होटल में डिनर कर रही थी जहां भारत और पाकिस्तान के किरकेटर भी रुके हुए थे मेरी उम्र 15 साल थी और मैं अपने पसंदिदा पाकिस्तानी किरकेटरों का आटोग्राफ लेना चालती थी मतिरा पाकिस्तानी किर्केटरों को देख खुद को रोक नहीं पाई और आटोग्राफ लेने के लिए उनके पास पहुँच गई उन्होंने इंटर्व्यू में बताया था कि कुछ पाकिस्तानी किर्केटरों ने उन्हें आटोग्राफ दे दिया था लेकिन उन्होंने मुझे फटकारा भी था उन्होंने कहा था कि इस लड़की को जरातमीज नहीं है इसे हमें कम से कम खाने के वक्त डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए मथिरा पाकिस्तानी किर्केटरों की पटकार से दुखी हो गई थी वो उस वक्त जोर से रोना चाहती थी लेकिन तबी उन्हें एक भारथी कर्केटर नहीं आवाज दी इस बारथी कर्केटर ने म थिरा को अपने पास बुला कर कहा था कि हम भी कर्केटर है यहां आकर हमसे आटोग्राफ ले लो ये भारथी कर्केटर कोई और नहीं बलकि महिंदर सिग धोनी थे आपको बता दे, मतिरा ने आगे बताया था कि धूनी ने ना केबल उने आटोग्राफ जी थी बलकि उन्हें अपने पास बुला कर उनसे बात भी की थी मतिरा तब से महिंदर सिंग धूनी की फैन हो गए थी मथीरा अक्सर धोनी के खेल और उनके स्ववभब की तारीक करती रहती है आपको बता दे मथीरा उस गटना के बाद से महिंदर सिंग धोनी की कितनी बड़ी फैन बन गई चीज कंदाजा उनके एक बयान से लगाय जा सकता है मथीरा ने एक इंटर्विव में कहा था कि अगर वो पाकिस्तान की वजीरे आजम होती तो भारत से कहती कि हमारा बुरा देश ले लो लेकिन धोनी को दे दो